दोस्तों अपने अगले एलिमेंट की तरफ हम बढ़ते हैं जो कि है मीडियन। तो देखिए मीडियन बहुत ही कॉमन सा चीज़ है, आपको हर जगह देखने के लिए मिल जाएगा, आपके घर के आसपास के सड़कों पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि मीडियन आपका कहीं पे भी अगर थोड़ा सा मेन रोड है ना तो मीडियन वहाँ पे होता ही होता है, ठीक है। मीडियन का बेसिक काम क्या होता है? मीडियन का बेसिक काम होता है आपके ट्रैफिक को सेपरेट करना, ठीक है। तो अगर कोई डिवाइडेड लेन रोड है या डिवाइडेड आपका हाईवे है, ठीक है, डिवाइडेड हाईवे बोलने का मतलब ये है कि एक लेन में आपका एक डायरेक्शन में आपका ट्रैफिक मूव कर रहा है और दूसरे लेन में उसके अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैफिक मूव कर रहा है, तो उसको हम लोग डिवाइडेड हाईवे बोलेंगे, ठीक है। और जो चीज़, जो strip of land which is dividing this direction of movement of traffic, that strip is known as median, ठीक है। तो आपने डायग्राम में इसको मार्क करेंगे, this is median, ठीक है। और ये क्या हुआ करता था, ये हमारा कर्ब और ये मीडियन, ठीक है। इसको मार्क कर दिया हमने यहाँ पे। चलिए देखिए, तो यही चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। A road on which traffic in one direction of travel is separated from that in opposite direction is called a divided highway and the dividing strip in the middle of the roadway is known as median, ठीक है। यही चीज मैंने आपको जो समझाया वही चीज लिखी हुई है बिल्कुल। और जो हमारा इंडियन रोड कांग्रेस है, ठीक है, वो रिकमेंड करता है कि कम से कम पाँच मीटर का मीडियन, पाँच मीटर इसकी जो विड्थ है ये पाँच मीटर हम कम से कम रखें किसी भी हाईवे पे, ठीक है। और अगर पाँच वे देना मुमकिन ना हो तो कम से कम तीन मीटर तो दें ही। अगर किसी तरीके का रिस्ट्रिक्शन है, उतनी लैंड वहाँ पे एक्वायर नहीं हो पा रही है, तो कम से कम हम लोग तीन मीटर का मीडियन तो वहाँ पे दें ही दें। अगर नहीं है, अगर डिजायरेबल पॉसिबल है तो पाँच मीटर का वहाँ पे बिल्कुल चलेगा, ठीक है। यही आपका दूसरा पॉइंट है, ठीक है। अब कुछ फंक्शंस देखेंगे मीडियन के। मीडियन आखिर कर, मीडियन क्यों इतना मतलब प्रेफरेबल है, क्यों इतना डिजायरेबल है? देखिए मीडियन प्रेफरेबल इसलिए है ना क्योंकि देखिए अगर सिंगल लेन है और टू वे ट्रैफिक है, मतलब सिंगल लेन में गाड़ियां आ भी रही हैं इस तरफ से इस तरफ से जा भी रही हैं, तो देखिए हेड ऑन कोलिजन होने का बहुत चांसेस होता है, ठीक है, खासकर रात को, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर ग्लेयरिंग इफेक्ट भी आता है, मतलब जो हेडलाइट क्या है कि हर कोई उसका जो रे का जो एंगल है ना, हर कोई सेट नहीं करता है, कोई कोई बिल्कुल सामने से ऐसे रखते हैं या बहुत हाई उसका क्या कहते हैं ब्राइटनेस रखते हैं, तो बिल्कुल आंखों में चुभती है और रात में हेड ऑन कोलिजन होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो पहला जो आपका पॉइंट है कि it reduces the risk of head on collision, ठीक है। तो पहला काम क्या करता है ये हेड ऑन कोलिजन को आपको रिस्क को रिड्यूस करता है। दूसरा क्या है, वही ग्लेयरिंग इफेक्ट वाली बात है। रात में क्या होता है कि हेडलाइट लोग प्रॉपरली एडजस्ट करते नहीं हैं या एडजस्ट, अ, मतलब क्या कहते हैं डिजायरेबल नहीं होता है, क्योंकि आपको थोड़ा दूर तक विजन चाहिए होता है, और अगर आपका सिंगल लेन है और टू वे ट्रैफिक है तो सोचिए कितना खतरनाक हो जाता है उस केस में, ठीक है। तो उस केस में मीडियन कितना बड़ा रोल प्ले करता है कि आप उस गाड़ी के लाइन ऑफ साइट में है नहीं, उसकी लाइन ऑफ साइट, उसकी जो, अ, लाइट रेज है उसकी हेडलाइट की, वो इस डायरेक्शन में जा रही है, आप उसको क्रॉस नहीं कर रहे हैं, तो ग्लेयरिंग इफेक्ट कम हो जाएगा, ठीक है। दूर से भले ही थोड़ा ग्लेयरिंग इफेक्ट रहता है क्योंकि उसका विजन बड़ा होता है, लेकिन जैसे आप नज़दीक आ जाएंगे तो आप बाकायदा देख पाएंगे कि वो गाड़ी आपसे कितनी दूरी पे है, ठीक है। तो उस केस में वो आपका ग्लेयरिंग इफेक्ट जो है वो आपका बहुत हद तक कम कर देता है, ठीक है। अब आपको इंटरसेक्शन पे देखिए क्या मदद करता है। इंटरसेक्शन में फॉर आपको यू टर्न लेना है, इस तरीके कुछ लेना है तो ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि एक हाईवे है और अब बहुत तेज़ी से गाड़ियाँ आ रही हैं और जा रही हैं, इस तरफ से जा रही हैं, इस तरफ से आ रही हैं बहुत तेज़ी में, ठीक है, और आपको यू टर्न लेना है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो आप थोड़ा सा रुकेंगे, आप थोड़ा सा देखेंगे कि भाई साहब गाड़ी मतलब मैं लेन अपना चेंज कर रहा हूँ तो कहाँ पर अपने गाड़ी को रोक सकूँ। फिर अब, अब उधर से जो आती हुई गाड़ियाँ हैं उसको भी देखेंगे कि हाँ, अब मैं गाड़ी अपना यू टर्न लेके इस वाले लेन में ला सकता हूँ कि नहीं ला सकता हूँ। तो ये गाड़ी आप खड़ा कहाँ करेंगे, ठीक है, ये कहाँ खड़ा करेंगे, तो वही आपका मीडियन जो इंटरसेक्शन पे जो मीडियन का पार्ट होता है वहीं पे गाड़ी वहाँ पे आपको खड़ा मिलती, अ, खड़ी कर सकते हैं, आप अपना डिसीजन ले सकते हैं और वही आपको वहाँ पे रिफ्यूज मिलता है, आपका मीडियन जो कि आपको वो रिफ्यूज प्रोवाइड करता है, ठीक है, आपके ट्रैफिक को क्रॉस करने के लिए। बढ़ते हैं हम अपने अगले, अ, फीचर की तरफ जो कि है आपका विड्थ ऑफ पेवमेंट और कैरेज वे, ठीक है। पेवमेंट कैरेज वे तो देखिए कैरेज वे वही होगा ना जिस पे आपकी गाड़ियाँ चलेंगी, वही आपका पेवमेंट होगा, तो इसीलिए कैरेज वे और पेवमेंट एक ही चीज़ है दोनों इस, इस टर्म्स में, ठीक है। तो देखिए विड्थ को तो डिफाइन करने की कोई ज़रूरत है नहीं एज सच, अ, चौड़ाई को, ठीक है। तो लेकिन हम देखेंगे कि पेवमेंट विड्थ का क्या कंटेक्स्ट है यहाँ पे, पेवमेंट विड्थ से हम क्या मीन करते हैं, ठीक है। तो pavement width depends upon the number of lanes, कि कितने लेन होने वाले हैं हमारे हाईवे में, ठीक है, और दूसरा width of single lane required. Basically आपका जो डिवाइडेड हाईवे होता है उसमें नंबर ऑफ लेन्स होते हैं, ठीक है, और हर लेन का एक रिक्वायर्ड विड्थ होता है। तो इन सब चीज़ों पे डिपेंड करेगा कि हमारा विड्थ ऑफ पेवमेंट कितना होने वाला है, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि the lane width is determined. अब एक, अब एक, अब आपने डिसाइड कर लिया कि इतना सारा लेन हमने देना है, ठीक है, और इतने सारे पेवमेंट विड्थ में हमें एकोमोडेट करना है, ठीक है। अब दूसरा चीज़ यहाँ पे आ जाता है जो आपका लेन विड्थ आप किस बेसिस पे डिटरमाइन कीजिएगा। तो आप लेन विड्थ उस बेसिस पे डिटरमाइन, डिटरमाइन करते हैं कि आपका साइड में क्लियरेंस कितना है, ठीक है। आपको आपकी व्हीकल जा रही है तो आपके मीडियन और इस तरफ आपके शोल्डर या फुटपाथ के बीच में क्लियरेंस कितना है और आपकी जो व्हीकल की विड्थ है वो कितनी है। देखिए वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, The lane width is determined on the basis of width of vehicle and minimum side clearance. वही बात लिखी हुई है जो मैंने आपको समझाई, ठीक है। अब इसमें एक टेबल होता है कि आपको ये टेबल न्यूमेरिकल वगैरह सॉल्व करने में भी बहुत जगह काम आएगा, ठीक है, या ऑब्जेक्टिव में भी कहीं कहीं ये पूछा जाता है, ठीक है। तो ये टेबल आपको याद रखना ही है। मैं आपको वैसे ही टेबल बनवाऊंगा इसमें, आप चिंता मत कीजिए, टेबल्स बहुत सारे हैं इसमें, लेकिन मैं आपको वैसे ही टेबल बनाऊं बनवाऊंगा जो कि आपको याद करना बिल्कुल ही ज़रूरी है, ठीक है। ये टेबल आपके टिप्स पे होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए कि ये टाइप ऑफ रोड, यहाँ पे टाइप है और यहाँ पे आपका विड्थ है, ठीक है। इस वाले कॉलम में आपका विड्थ, ठीक है। अब देखिए सिंगल लेन रोड है, ठीक है, सिंगल लेन रोड है अगर, तो उसमें हम विड्थ कितना देते हैं, उसमें हम विड्थ देते हैं 3.75 मीटर, ठीक है। अब मान लीजिए डबल लेन रोड है और उसमें कर्व नहीं दिया हुआ है, डबल लेन रोड है और कर्व नहीं है, तो वो टोटल हो जाएगा 7 मीटर, ठीक है। अब देखिए डबल लेन रोड है विथ कर्व है, तो इसमें हो जाएगा 7.5 मीटर, ठीक है, कोई इशू नहीं है। फिर देखिए इंटरमीडिएट कैरेजवे है। अब इंटरमीडिएट कैरेजवे जो होता है उसका जो विड्थ हम प्रोवाइड करते हैं वो हम 5.5 मीटर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और मल्टी लेन पेवमेंट है, मान लीजिए बहुत सारे, आप तो आपने सुना ही होगा 6 लेन हाईवे या 3 लेन हाईवे या एट, 4 लेन 8 लेन, इस तरीके के हाईवेज होते हैं, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है कि जो विड्थ हम देते हैं वो देते हैं 3.5 मीटर पर लेन, ठीक है। 3.5 मीटर कितने भी लेन है, हर लेन का विड्थ जो है आपका 3.5 मीटर होगा, ठीक है। तो ये थे आपका टाइप ऑफ मतलब डिवाइडेड हाईवे और ईच लेन का विड्थ या आपका विड्थ ऑफ पेवमेंट कितना होगा, ठीक है। तो ये आपका ये चीज़ यहाँ पे खत्म होता है। तो दोस्तों हम लोग बढ़ रहे हैं अपने अगले फीचर पे जो कि है कैम्बर। अब देखिए कैम्बर क्या है ना कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है हमारे आपके क्रॉस सेक्शन ऑफ हाईवे का, ठीक है। ये आपको हर जगह किसी न किसी फॉर्म में आएगा, न्यूमेरिकल में आपके इसके वैल्यूज़ भी आएंगे, जिसका कि मैं आपको एक टेबल बनवाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। इसी फॉर्म में एक टेबल बनवाना है, बनाना है आपको अपने नोट्स में, ठीक है। और वैल्यूज़ बिल्कुल आपको अपने याद रखने हैं, ठीक है। और ये जानना भी ज़रूरी है कंसेप्चुअली कि कैम्बर होता क्या है। देखिए कैम्बर बेसिकली एक ट्रांसवर्स स्लोप है, ठीक है। ट्रांसवर्स स्लोप से आप समझिएगा कि ये जो आपका क्रॉस सेक्शन है अब, अब इसका ये आपका सेक्शनल व्यू है, तो ठीक है, ये जो देख रहे हैं ये स्लोप आप देख रहे हैं ऐसे, ये कैरेजवे का ये स्लोप देख रहे हैं, यही आपका कैम्बर है। इसी स्लोप को हम लोग कैम्बर कहते हैं। तो और ये देते क्यों हैं? ये हम लोग देते इसीलिए हैं कि जितने तरीके के ड्रेनेज पर्पसेज होते हैं, जैसे अगर बारिश हो रही है तो सारा पानी हमारा ड्रेन कर जाए, वो हमारे सरफेस पे स्टैग्नेंट नहीं रहे। सरफेस पे स्टैग्नेंट रहेगा, सरफेस को वेट करेगा, सरफेस को ख़राब करेगा, एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी, फ्रिक्शन कम होगा, ठीक है। तो इन सब कारणों के हम लोग चाहते हैं कि हमारा जो सरफेस है वो थोड़ा सूखा रहे, उस पर पानी स्टैग्नेंट ना रहे। तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं कि कैम्बर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। वही चीज़ देखिए मैंने साफ साफ बिल्कुल उसी भाषा में लिखा है, minimum transverse slope provided to the road surface in order to remove the rain water, ठीक है। अब देखिए वैल्यू ऑफ कैम्बर, अब देखिए कुछ आप सर्टेन स्लोप लेंगे, वैल्यू तो लेंगे आप, वो वो आपका बेसिस क्या होगा आपके वैल्यू लेने का, वो आपका बेसिस दो चीज़ पर डिपेंड करता है। पहला आपका डिपेंड करता है कि कितना रेनफॉल है, किस तरीके का रेनफॉल है, बहुत हैवी रेनफॉल है, मॉडरेट रेनफॉल है, ठीक है, इंटेंस रेनफॉल है या लाइट रेनफॉल है, ठीक है। दूसरा होता है आपका टाइप ऑफ पेवमेंट सरफेस। अब जो आपकी सड़क की सतह है वो कैसी है, वो आपकी बिटुमिनस है, वो आपकी सीमेंटेड है, ठीक है, कि वो आपकी तरीके का नॉर्मल रफ सॉइली सरफेस है, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों पे, इन दोनों फैक्टर पे आपका वैल्यू ऑफ कैम्बर डिपेंड करता है, ठीक है। दूसरा जो पॉइंट है कि अब आप देखिए कैम्बर आप डिसाइड कर लिया कि आप अब कैम्बर आप किस तरीके से प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो आप दो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखे हैं। पहला लिखा है मैंने पैराबोलिक कैम्बर। पैराबोलिक कैम्बर आपका डिजायरेबल होता है, आपके फास्ट मूविंग ट्रैफिक्स में आपका पैराबोलिक कैम्बर बहुत ही लाभदायक होता है, ठीक है। तो fast moving, for fast moving traffic we consider parabolic camber, ठीक है। और ये थोड़ा इवन भी होता है, अगर आप देख रहे हैं कि इवन स्लोपिंग आ रही है इसमें, ठीक है, तो इस कारण से भी डिजायरेबल होता है। दूसरी चीज़ है आपका स्ट्रेट कैम्बर, ठीक है, स्ट्रेट लाइन कैम्बर। तो जहां पे आपका सीमेंटेड रोड होता है, सीमेंटेड सरफेस रोड होता है, वहां पे आप लोग, हम लोग क्या करते हैं कि स्ट्रेट कैम्बर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ इसमें एक चीज़ और है, एक पॉइंट और है जो कि मैं आपको यहाँ पे लिखवाना चाहता हूँ। तो क्योंकि मेरे पास यहाँ पे जगह नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ कि एक ये पॉइंट आपका इरेज करता हूँ, ठीक है, ये वाला पॉइंट इरेज कर रहा हूँ। पाँच सेकंड के लिए वीडियो को फॉरवर्ड कर लेंगे, ठीक है। ये बेसिकली मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूं, formula for providing parabolic camber.
ठीक है, तो ये बेसिकली इसका जो फॉर्मूला आता है वो आता है y is equal to two upon n into W into x square. ये क्या है कि कहीं कहीं आपको ऑब्जेक्टिव वगैरह में पूछ आपको आ सकता है ये आ, मतलब कि ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो इसमें क्या क्या है, n जो है n is equal to number of lanes है और W जो है विड्थ ऑफ ईच लेन है, ठीक है। तो हम लोग एक चीज यहाँ पे एक टर्म डिफाइन कर सकते हैं जिसको कि D हम लोग बोलेंगे, टोटल विड्थ बोलेंगे, टोटल विड्थ। तो टोटल विड्थ को हम लोग एन डब्ल्यू से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत? टोटल विड्थ को एन डब्ल्यू से लिख दिया हमने, ठीक है, क्योंकि एन जो है आपका नंबर ऑफ लेन्स है और डब्ल्यू है आपका विड्थ ऑफ ईच लेन, तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन आपको टोटल विड्थ दे देगा, ठीक है। तो ये है आपका कैम्बर। और जो इसमें एक इंपॉर्टेंट टेबल जो आपको याद रखने की ज़रूरत है, याद मतलब बिल्कुल आपके टिप्स पे होनी चाहिए क्योंकि आपको न्यूमेरिकल वगैरह में आपको बिल्कुल यूज़ किया जा सकता है, आपके वाइवा वगैरह में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये टेबल आप बिल्कुल याद रखेंगे, ठीक है। तो देखिए ये टेबल क्या है। टेबल को हमने डिवाइड किया तीन कॉलम में। पहला कॉलम है आपका पेवमेंट, किस तरीके का पेवमेंट सरफेस है, रफ है, सीमेंटेड है, बिटुमिनस है, वाटर बॉन्ड मैकेडम है। तो ये चार तरीके के हमने क्राइटेरिया लिए हैं। अब वहाँ देखेंगे कि एरिया में रेनफॉल कैसा है, हैवी रेनफॉल है या लाइट रेनफॉल है, ठीक है। जब लाइट रेनफॉल रहे और आपका सीमेंट कॉन्क्रीट पेवमेंट है तो जो आपकी कैम्बर की वैल्यू होती है वो हो, थोड़ा सा इसको 1.7% होती है, और जब हैवी रेनफॉल होती है तो 2% होती है, ठीक है। अब बिटुमिनस सरफेस में आइए, तो जब लाइट रेनफॉल होती है तो 2% होता है, जब हैवी रेनफॉल होती है तो जब हैवी रेनफॉल होती है तो 2.5% होता है, ठीक है। अब वाटर बॉन्ड मैकेडम में देखिए, जब लाइट रेनफॉल होता है तो यहाँ पे भी 2.5% होता है, और जब हैवी रेनफॉल, ये मैं एरो इसलिए कुछ मतलब नहीं इस एरो का, इस एरो मैं आपको इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ये टेबल थोड़ा ना जगह कम है, तो इस आपको याद रखने में कि कौन सा वैल्यू किस डिपार्टमेंट का है आपको ये याद रखने में फ़ायदा होगा, इसलिए एरो बना रहा हूँ बस, और कोई इसका मतलब नहीं है। ये 3% होता है, ठीक है। फिर अगर रफ सरफेस है, अर्दन सॉइली सरफेस है, ठीक है, तो यहाँ पे लाइट रेनफॉल के केस में तीन प्रतिशत देंगे और यहाँ पे रेनफॉल है तो ये आपका हो जाएगा फोर परसेंट, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा टेबल, ठीक है। तो ये था आपका कैम्बर। कैम्बर के बारे में जितने डिटेल्स हैं, फॉर्मूलेज है बेसिक, वो मैंने आपको बता दिए। जो इंपॉर्टेंट टेबल है मैंने आपको वो भी बता दिया। देखिए कैम्बर आप लोग बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, ठीक है। आपको हर जगह ये चीज़ काम आएगी, नॉलेज पर्पस से या कंपटीशन पर्पस से या सेमेस्टर एग्जाम वाइज पर्पस से, आपको कैम्बर बिल्कुल ध्यान में रखना है, ठीक है। अब हम लोग मूव ऑन करेंगे अपने अगले और आखिरी फीचर पे, ठीक है।